नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मेरा नाम है Abhinav toshanshu Pandey और आज हमारी चर्चा का विषय क्या है, हम लोगों ने कल गोलीय दर्पण से आ, परावर्तन के नियमों के बारे में चर्चा की थी। आज हम उनका उपयोग करेंगे और आज हम रेखा चित्रों के बारे में बात करेंगे। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले आज की हमारी चर्चा का विषय क्या है, अवतल दर्पण के सम्मुख जो है कौन-कौन सी स्थितियां हैं जहां पर हम अपने वस्तु को रख सकते हैं और उसके अनुसार क्या-क्या पॉसिबल स्थितियां हैं जहां पर हमको उसके प्रतिबिंब दिखाई देंगे, क्योंकि इसके बारे में एक सिस्टमेटिक चर्चा होना जरूरी है। ठीक है, उसके बाद में यही बात जो है हम जो है उत्तल दर्पण के लिए करेंगे और अंत में जो है बहुत सारे रेखा चित्र देखेंगे जो कि परावर्तन के लिए किसी गोलीय दर्पण का जो है ये महत्वपूर्ण पार्ट है। तो चलिए बिल्कुल आप pen, copy, rubber, eraser, sharpener सब लेके बैठें, क्योंकि आज का जो हमारा डिस्कशन है यहाँ पर आपको डायग्राम बनाने भी होंगे, उनके बारे में चर्चा करनी होगी, उनके बारे में समझना होगा। चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अवतल दर्पण। अब अवतल दर्पण के लिए जो है क्या-क्या महत्वपूर्ण हिस्से हैं। पहली बात यह है कि आपको दर्पण बनाने के लिए ये पीछे जो है पॉलिश लगाना ज़रूरी है। अगर आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपको गैर जिम्मेदार माना जाएगा, आपके नंबर कटेंगे। यहाँ पर हमारे पास में ध्रुव यानी कि pole होता है, उसके बाद में ये बिंदु फोकस है और ये बिंदु वक्रता केंद्र यानी कि सेंटर ऑफ curvature है। ये जो लाइन आपको नजर आ रही है इस लाइन का नाम है प्रिंसिपल एक्सिस यानी कि मुख्य अक्ष। ये सारी चीज़ें हर हालत में, हर एक डायग्राम में, हर एक रेखा चित्र में आपको दिखाना है। अब <clears throat> हम, हमको जो है ये समझना है सबसे पहले कि हम अपनी वस्तु को कहाँ कहाँ रखना मतलब रख सकते हैं या हम इसके बारे में क्या करना कल्पना कर सकते हैं। तो हमारी वस्तु जो है वो हमको कहाँ कहाँ मिलने वाली है इसके बारे में बात करेंगे। तो हमको क्या समझ में आता है भैया, वस्तु के लिए सबसे पहला, सबसे पहला उपाय ये है कि यदि वस्तु अनंत पर हो, नहीं एक हाँ वस्तु अनंत पर हो सकती है। दूसरी बात है कि वस्तु जो है अनंत पर तो नहीं है, लेकिन भाई क्या है, आप समझिए कि आपका जो है जो डिश टीवी है उस डिश टीवी में जो है जो सैटेलाइट जहाँ से सिग्नल आ रहा है वो अनंत दूरी पर है, ये हम मान लेते हैं। डिश टीवी की जो कुछ त्रिज्या होगी वो एक निश्चित त्रिज्या होगी, मतलब केंद्र जो है उसकी एक निश्चित दूरी होगी जो 5 मीटर, 10 मीटर, 50 मीटर जो भी हो सकती है। लेकिन उस दूरी के बाहर जो है जब आप वस्तु को रखेंगे तो ना तो वो वस्तु अनंत पर है और ना ही वो वक्रता केंद्र की दूरी पर है। तो इस स्थिति में हम उसको बोलेंगे कि वो सी से परे है, सी से परे है, या इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं बियॉन्ड बियॉन्ड सी, ठीक है। इसके बाद में तीसरी स्थिति आपको समझ में आ ही गई होगी कि हम सी पर भी तो रख सकते हैं, वस्तु को सीधा सी पर भी रख सकते हैं। इसके अलावा सी के सी से कम दूरी लेकिन एफ से अधिक दूरी, मतलब ये चौथी स्थिति है जब हमारी वस्तु सी और एफ के बीच में होगी, बिटवीन सी एंड एफ। पांचवी स्थिति जो बनती है वहां पर है कि हमने वस्तु को एफ पर ही रख दिया, ठीक है, एफ पर। और इसके अलावा छठवां जो है हमारे पास में जो पॉसिबिलिटी बनती है, छठवीं जो संभावना है वो ये है कि वस्तु एफ से भी कम दूरी पर हो, मतलब एफ और पी के बीच में हो, तो एफ एंड पी के बीच। अब जितनी स्थितियों पर हमको वस्तु रखने का मौका मिल सकता है उतनी ही सारी स्थितियों पर हमारे प्रतिबिंब बनने की संभावनाएं हैं, हमारे image के बनने की पॉसिबिलिटीज़ हैं। तो image भी इन सारी की सारी छह जगहों पर बन सकता है। इसलिए अगला जो बिंदु है वो हम बात करेंगे तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा इसके बारे में बात करेंगे। और यहाँ पर भी ये छह के छह बिंदु वहाँ पर प्रतिबिंब बन सकता है, लेकिन एक और संभावना है और ये है कि प्रतिबिंब दर्पण के पीछे, जैसे कि हम समतल दर्पण में अपना प्रतिबिंब उस दर्पण के पीछे देखते हैं, उसी प्रकार से यहाँ पर भी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बन सकता है। यदि आपको इस बात पे यकीन नहीं आता है तो आप चम्मच उठाइए और उसको बहुत पास ला के देखिए, आपका चेहरा आपको दर्पण के अंदर दिखाई देगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है एक और संभावना हो गई, किसके लिए, प्रतिबिंब के लिए। तो ये चीज़ प्रतिबिंब वाले कॉलम में हम सातवां लिख देते हैं कि ये दर्पण के पीछे भी हमको, दर्पण के पीछे यहाँ पर जो है हमको प्रतिबिंब मिल सकता है। अब अगली बात यह है कि प्रकृति क्या हो सकती है। प्रकृति, जैसा कि पिछली वीडियो में हम लोगों ने क्या बातें की थी कि यदि दो किरणें वास्तव में कहीं पर मिल रही हों तो वहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक, ठीक है। और यदि प्रतिबिंब वास्तविक ना हो तो दूसरे प्रकार के प्रतिबिंब को हम बोलते हैं आभासी। तो हमारे पास में दो प्रकार के प्रतिबिंब बनने की संभावनाएं हैं, या तो प्रतिबिंब वास्तविक होगा या फिर आभासी होगा। आभासी प्रतिबिंब ऐसा प्रतिबिंब होता है जो कि वहाँ से किरणें जो है आती हुई प्रतीत होती हैं, लेकिन दो किरणें वास्तव में उस बिंदु पर नहीं मिल रही होती हैं। तीसरी बात है कि वस्तु के बारे में हम लोगों ने जान लिया, प्रतिबिंब कहाँ है ये भी जान लिया, प्रकृति कैसी है ये भी जान ले लिया। अब हम बात करेंगे झुकाव की। झुकाव की तो झुकाव का मतलब क्या होता है भाई? जैसे कि हम दर्पण के सामने खड़े होते हैं, हमारा सिर ऊपर है और हमें दर्पण में भी प्रतिबिंब का सिर ऊपर नजर आता है। लेकिन कई बार ऐसा होता है जब हम सीधे होते हैं लेकिन हमको हमारा प्रतिबिंब उल्टा नजर आता है। तो अब यहाँ पर जो है झुकाव में जो है हमको दो प्रकार के जो है मिल गए। पहला है कि जो प्रतिबिंब बनेगा वो सीधा बनेगा, और ये सीधा बनने वाला प्रतिबिंब सीधा, और ये सीधा बनने वाला प्रतिबिंब ज़्यादातर मामलों में आभासी ही होता है। दूसरा बनेगा उल्टा, और उल्टा प्रतिबिंब, उल्टा प्रतिबिंब मुख्य रूप से वास्तविक प्रतिबिंबों की पहचान है। ठीक है, अब ये दो चीज़ें जान ली। फिर हम आगे बात कर सकते हैं आकार की। तो यदि आकार की बात करेंगे तो आप बताइए क्या-क्या संभावनाएं हैं। आपका प्रतिबिंब, पहली बात है कि समान आकार का होगा, समान आकार का होगा। दूसरी बात यह है कि बड़ा हो सकता है और बहुत बड़ा भी बड़ा में ही आता है। और तीसरा हो सकता है कि आपका प्रतिबिंब छोटा हो। ये सारी बातें हम लोगों ने कर ली। अब जो है हम लोगों ने वस्तु देखा, प्रतिबिंब देखा, प्रकृति देखी, झुकाव देखा और आकार देख लिया। इन पांच, अब आप देखिए कि आपसे यदि हम रेखा चित्र वाला प्रश्न पूछते हैं तो एक रेखा चित्र में आपको कितने नंबर दिए जा सकते हैं। अगर मैंने चार नंबर का जो है प्रश्न दिया है तो चार नंबर में डेढ़ नंबर आपको रेखा चित्र का मिलेगा। उसके बाद में हर एक पॉइंट का आधा नंबर ले लीजिए, तो डेढ़ के बाद दो, तीन और चार, इस प्रकार से मैंने आपको चार नंबर का प्रश्न दिया। अब इसके बाद में हम क्या करेंगे कि हर एक प्रश्न के लिए, मतलब हर एक स्थिति के लिए, हर एक वस्तु की स्थिति के लिए हम रेखा चित्र डिस्कस करते चलेंगे। यहाँ पे आपको डायग्राम बनाना है और वो चारों नियम जो हम लोगों ने पिछली वीडियो में देखे थे उनको याद रखना है। चलिए आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले देखेंगे, अच्छा उत्तल दर्पण के लिए क्या स्थिति है भाई। उत्तल दर्पण के लिए वक्रता केंद्र भी दर्पण के पीछे है, जहां पर जो है आप वस्तु को नहीं रख सकते। रख सकते हैं क्या भाई? आप तो वस्तु को दर्पण के सामने ही रखेंगे ना। हमेशा वक्रता केंद्र भी दर्पण के पीछे है और फोकस बिंदु भी दर्पण के पीछे है। तो यहाँ हम देखेंगे कि हमारे पास में दो ही संभावनाएं हैं, या तो आप अनंत पर वस्तु रखें जिससे समांतर रेखाएं आ रही हों, और या तो फिर जो है आप इसके अलावा किसी भी स्थिति में किसी वस्तु को रखते हैं तो आप बस ये बोल पाएंगे कि हमने वस्तु को दर्पण के सामने रखा है। बस इतनी सी बात है, इसके अलावा आपके पास में संभावनाएं नहीं है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो है रेखाचित्र, पहला रेखाचित्र ये यहाँ पर देखिए, आपको समझना क्या-क्या चीज़ें हैं। आप सबसे पहले एक रेखाचित्र में यहाँ पर पॉलिश लगाएंगे, फिर आप लिखेंगे पी ध्रुव है, एफ मतलब फोकस बिंदु है, और सी है वक्रता केंद्र, और यहाँ पर पी ए या फिर मुख्य अक्ष लिखेंगे। ये करना आपके लिए बहुत आवश्यक है। उसके बाद में आप बताएंगे कि भाई आपकी वस्तु कहाँ है, वस्तु कहाँ है, तो आप बोलेंगे वस्तु कहाँ है, अनंत पर है। फिर आप बोलेंगे कि प्रतिबिंब कहाँ है, तो प्रतिबिंब अब देखिए यहाँ पर अब रेखाचित्र देखेंगे पहले, फिर जो है समझेंगे। ये देखिए अनंत पर वस्तु रखी हुई है, इसलिए जो प्रकाश की किरणें आ रही हैं वो एक दूसरे से समांतर आ रही हैं और मुख्य अक्ष के समांतर हम लोगों ने उसे मान लिया है। अब अगली बात क्या है कि मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली रेखाएं, दूसरा नियम, अपवर्तन के परावर्तन के पश्चात कहाँ से होकर गुजरती हैं, फोकस बिंदु से गुजरती हैं। तीसरी बात कि जब प्रतिबिंब बनता है तो कहाँ बनता है, जहाँ दो या दो से अधिक रेखाएं या किरणें जो है टकरा रही होंगी वहीं प्रतिबिंब बनता है। तो यहाँ पर दो किरणें टकरा रही हैं तो प्रतिबिंब भी यहीं बनेगा। अगला प्रश्न है तो प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, प्रतिबिंब फोकस पर बन रहा है। फिर प्रकृति के बारे में बात किया तो प्रकृति में देखिए कि क्या ये जो मतलब किरणें यहाँ पर आ रही हैं, क्या ये वास्तविक किरणें हैं? आपका उत्तर होना चाहिए बिल्कुल ये वास्तविक किरणें हैं। इसको देखकर आते हुए प्रतीत नहीं हो रहा है, ये किरणें आ ही रही हैं। तो अगर ऐसा हो रहा है तो आपको इसकी प्रकृति जो है कैसी मिली, प्रकृति में जो है यहाँ पर आप बोलेंगे वास्तविक है। उसके बाद में हम आकार की बात करेंगे, तो आकार की बात करेंगे तो क्या सूर्य का प्रतिबिंब यहाँ पर बनेगा तो कैसा बनेगा, बहुत ही छोटा बनेगा। तो यहाँ पर आप आकार के लिए क्या बोल देंगे, छोटा। और उसके बाद में सबसे अंत में आप बोलेंगे कि आवर्धन क्या है, आवर्धन, आवर्धन मतलब हाँ आकार आवर्धन एक ही बात हो गई। और हाँ इसका झुकाव कैसा है, तो प्रतिबिंब का झुकाव कैसा होता है भाई, अगर जो है झुकाव, तो अगर हमारा वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है तो वो उल्टा माना जाएगा। हम आपको आगे दिखाएंगे कि कैसे वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा बनता है। तो यहाँ पर झुकाव के लिए आप क्या लिख सकते हैं, झुकाव उल्टा है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा पहला रेखाचित्र। अब अगली स्थिति के बारे में आप सोचेंगे और अगली स्थिति के बारे में विचार करेंगे। तो हम लोगों ने इतनी सारी स्थितियां देखी हुई हैं, तो उन स्थितियों में अगली स्थिति क्या है? अगली स्थिति ये है कि हम लोग फिर से क्या करेंगे, फिर से पॉलिश चढ़ाएंगे। भाई ये ray-diagram मैंने आपकी सुविधा के लिए बना के रखे हैं, आपको बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, मुख्य अक्ष या प्रिंसिपल एक्सिस, यहाँ पे पी लिखेंगे, यहाँ पर एफ लिखेंगे और यहाँ पर सी लिखेंगे। अब हमारी जो वस्तु है वो अनंत दूरी पर तो नहीं है, लेकिन सी पर भी नहीं है, अनंत और सी के बीच में है। मतलब हम वस्तु के लिए क्या लिख सकते हैं, वस्तु के लिए लिख सकते हैं सी से परे, ठीक है। अब इसके बाद में हम लोगों ने पहले क्या किया, पहले एक रेखा भेज दी जो कि मुख्य अक्ष के समांतर है। इससे फायदा क्या हुआ, मुख्य अक्ष से समांतर रेखा के बारे में हमको पहले से पता है कि यह परावर्तन के पश्चात एफ से होकर के गुजरेगी। फिर हम लोगों ने क्या किया कि एक दूसरी रेखा जो है इस प्रकार से भेजी, एक दूसरी किरण इस प्रकार से भेजी कि वो एफ से होकर गुजरे। तो जैसे ही वो किरण एफ से होकर गुजरी तो वहाँ पर क्या हमको नजर आया कि परावर्तन के पश्चात वो मुख्य अक्ष के समांतर चले गई। अब हमको क्या नजर आ रहा है कि जहाँ ये दोनों की दोनों किरणें एक दूसरे से जाकर टकराईं, वहाँ पर हम लोगों ने प्रतिबिंब को बनता हुआ मान लिया। अब बताइए कि यहाँ पर प्रतिबिंब कहाँ पर बन रहा है, तो प्रतिबिंब बन रहा है सी एवं एफ के बीच, ठीक है। इसके बाद में अगली बात करना है कि इसकी प्रकृति कैसी है, प्रकृति कैसी है, क्या ये वास्तविक प्रतिबिंब है? बिल्कुल। क्यों है? क्योंकि वास्तव में रेखाएं एक दूसरे से या वास्तव में प्रकाश की किरणें एक दूसरे से मिल रही हैं, तो ये प्रतिबिंब कैसा है, वास्तविक है। अब आप देखकर बताइए कि वहाँ पर मोमबत्ती आपको सीधी दिखाई दे रही है, क्या यहाँ पर मोमबत्ती आपको सीधी दिखाई दे रही है? नहीं। तो इसका मतलब ये है कि इसका झुकाव कैसा है, तो झुकाव में आप बोल सकते हैं झुकाव कैसा है, उल्टा है, उल्टा है। और अब जो है आखिरी, आखिरी में आपको बोलना है आवर्धन क्षमता। तो आवर्धन कैसा है, तो भैया आवर्धन मतलब कि वो बड़ा है कि छोटा है। आप देखिए कि हमारा जो वस्तु है वो छोटी है और उ-, बड़ी है और उसके मुकाबले में उसके, उसका जो प्रतिबिंब बन रहा है वो छोटा है। तो ये आप इस प्रकार से पूरा, अ, ray-diagram बनाएंगे, इस प्रकार से आप रेखाचित्र बनाएंगे और रेखाचित्र के साथ-साथ आप सारे बिंदुओं पर चर्चा कर लेंगे तो आपको पूरे पूरे नंबर, पूरे पूरे अंक मिलेंगे। इसकी प्रैक्टिस आपको करना पड़ेगा और आप सुंदर चित्र बनाने का प्रयास करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं कि जब वस्तु केंद्र पर हो तो भैया हम लोगों ने अब क्या किया, फिर से सबसे पहली बात है कि हम क्या बनाएंगे, दर्पण बनाएंगे। दर्पण बनाने के बाद में हम यहाँ लिख देंगे मुख्य अक्ष, ये है हमारा pole यानी कि, अ, ध्रुव, उसके बाद में यहाँ पर फोकस बिंदु, यहाँ पर वक्रता केंद्र सी, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं, देखिए हमको जो आता है हम वही करेंगे। तो हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने एक प्रकाश की किरण सीधी भेजी जो परावर्तन के पश्चात कहाँ से गुजरी, एफ से होकर गुजरी। दूसरी प्रकाश की किरण जो है एफ से होकर भेजी जो परावर्तन के बजा बाद जो है कहाँ जाती है, मुख्य अक्ष के समांतर जाती है। ये दोनों किरणें एग्जैक्टली वहीं मिलती हैं जहाँ पर से वहाँ पर से हम लोगों ने वस्तु को रखा था, और ये बिंदु है सी। तो अब हम बताएंगे क्या कि हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है, हमारी वस्तु कहाँ है, सी पर है। हमारा image कहाँ है, हमारा, हमारा प्रतिबिंब कहाँ है, ये भी सी पर है। उसके बाद में हम नेचर के बारे में बात करेंगे। नेचर के बारे में बात करेंगे मतलब प्रकृति कैसी है, तो वास्तविक है यानी कि real है। उसके बाद में हम बोलेंगे कि मैग्निफ-, सॉरी इंक्लिनेशन कैसा है, इंक्लिनेशन मतलब झुकाव कैसा है, आप बोलेंगे उल्टा है मतलब इन्वर्टेड है। उसके बाद में आप बोलेंगे कि उसका आकार कैसा है, मैग्निफिकेशन कैसा है, और आप यहाँ बोलेंगे इक्वल है मतलब बराबर है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों ने लिखी। मैंने इंग्लिश इसलिए लिखा ताकि जो है आसानी से जो है उसको आ, लिखा जा सके। ठीक है, अब आगे बात करते हैं। अगली जो स्थिति है वहाँ पे कि हमारा, हमारी वस्तु जो है अब कहाँ आ गई भाई। फिर से हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो है हम पॉलिश करेंगे। पॉलिश करने के बाद में यहाँ मुख्य अक्ष लिखेंगे, ये हो जाएगा P, ये बिंदु है F, ये बिंदु है C, और अब हम लोगों ने वस्तु को C और F के बीच में रखा। जो चीज़ें आती थी हम लोगों ने समांतर एक रेखा भेजी जो परावर्तन के पश्चात F से होकर गुजरती है, और एक किरण हम लोगों ने भेजी F से जो परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर हो जाती है। ऐसी स्थिति में जहां वास्तव में किरणें टकराती हुई नजर आई, वहां पर हमको हमारा image यानी कि प्रतिबिंब मिल गया। बताइए हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है? ऑब्जेक्ट है C and F के बीच में। हमारा image कहाँ है, हमारा जो प्रतिबिंब कहाँ है, वो C के परे है, तो बियॉन्ड C। अब जो है बात करेंगे कि इसका नेचर कैसा है, प्रकृति कैसी है, क्या ये वास्तविक प्रतिबिंब है? यस, तो हम लोगों ने real लिख दिया। अब अगली बात करते हैं कि इसका इंक्लिनेशन यानी कि झुकाव कैसा है, तो ये उल्टा दिखाई दे रहा है तो इन्वर्टेड लिख देते हैं, ठीक है। और आखिरी बात है कि इसका आकार मैग्निफिकेशन कैसा है, तो बड़ा है इसलिए हम लिखेंगे एनलार्ज्ड। तो इस प्रकार से हम लोगों ने उत्तर लिख लिया। आगे की बात क्या करना है, अगली बात, अगली बात फिर है जब हम वस्तु को फोकस पर ही रख देंगे। देखिए हम लोगों ने फिर से जो है क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग जो है पॉलिश चढ़ाएंगे, यहाँ पर इस बिंदु का नाम P रखेंगे। ये मुख्य अक्ष यानी कि प्रिंसिपल एक्सिस है, ये फोकस है और ये वक्रता केंद्र है। इस बार हम लोगों ने वस्तु को कहाँ रख दिया, F पर ही रख दिया। जैसे ही हम लोगों ने F पर रखा तो हम एक किरण इस प्रकार से भेजेंगे जो कि समांतर हो और परावर्तन के पश्चात F से होकर गुजरे। अगली बात क्या है भाई, हम एक किरण इस प्रकार से भेज रहे हैं कि वो सी से आती हुई प्रतीत हो, या फिर हम बोल सकते हैं कि वो जिस परावर्तन बिंदु पर जो है बर्तन से परिवर्तन सॉरी जिस परावर्तन बिंदु पर दर्पण से टकराएगी उस पर 90 अंश का कोण बना रही हो, तो वो उसको देखकर ऐसा लगेगा कि वो किरण जो है कहाँ से आ रही है, केंद्र से आ रही है, और वो अपने रास्ते में ही लौट जाएगी। इसी प्रकार यहाँ हम क्या देख रहे हैं कि यहाँ पर हम लोगों ने एक बिंदु पर यहाँ P पर भेजा, ये कोण आई है और ये कोण आर है, ठीक है। और इस इन तीनों रेखाओं को देखने से हमको समझ में आता है ये तीनों की तीनों रेखाएँ एक दूसरे के समांतर हैं और समांतर रेखाएँ अनंत काल तक एक दूसरे से नहीं मिलती हैं। इसका मतलब ये है कि यदि इसका प्रतिबिंब बनना है तो कहाँ बनेगा, अनंत पर बनेगा। तो अब हमारे पास में ऑब्जेक्ट कहाँ है, एफ पर है, हमारी वस्तु एफ पर है। हमारा प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, तो हमारा प्रतिबिंब बन रहा है अनंत पर। कैसा बनेगा, उसकी प्रकृति क्या होगी, वास्तविक होगी, ठीक है। और अगर वास्तविक प्रकृति है तो उसका जो है झुकाव कैसा होगा, इन्वर्टेड होगा, मतलब उल्टा होगा, ठीक है। और मैग्निफिकेशन मतलब उसका आकार क्या होगा। अब आप समझिए कि सूर्य जितने बड़े जो है वस्तु का जो है हम जब आकार देखते हैं तो वो फोकस बिंदु पर एक बिंदु मात्र आकार में रह जाता है। अगर हम फोकस पर जो है बहुत छोटी सी वस्तु भी रखेंगे तो अनंत में जाकर उसका आकार कितना हो जाएगा, वो भी जो है अनंत हो जाएगा। तो मैग्निफिकेशन में क्या होगा, इनलार्ज हो जाएगा, मतलब आकार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये वाली बात हुई। अब हम बढ़ेंगे आगे, और ये थोड़ा सा आपको तेज इसलिए लग रहा होगा क्योंकि ये डायग्राम बनाने का काम मैंने बोर्ड पर नहीं किया है, लेकिन आप चीज़ों को समझेंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो आपको भी आसानी से ये चीज़ें समझ में आएंगी। आगे बढ़ेंगे और अब हमारे पास में एक विशेष स्थिति है जब देखिए <clears throat> हम लोगों ने दर्पण बनाया और दर्पण बनाने के बाद में मुख्य अक्ष लिखा, फिर यहाँ पर जो है आ, ध्रुव लिखा, यहाँ पर फोकस बिंदु लिखा, यहाँ पर जो है वक्रता केंद्र लिखा, और अब हमारी जो वस्तु है वो फोकस और ध्रुव के बीच में है। यहाँ से हम लोगों ने एक किरण को, हर बार ये हमको आता है इसलिए हम करते हैं, तो एक किरण हम लोगों ने इस प्रकार भेजी कि वो मुख्य अक्ष के समांतर हो, तो परावर्तन के पश्चात वो क्या हो गई, फोकस से होकर गुजर गई। दूसरी जो है किरण हम लोगों ने इस प्रकार से भेजी कि वो परावर्तन बिंदु पर बनने वाली स्पर्श रेखा से 90 अंश का कोण बनाए, यानी कि लंबवत हो, तो वो परावर्तन के पश्चात अपने ही रास्ते में वापस लौट गई। और यहाँ पर वापस लौटती हुई किरण जो है उसको देख कर ऐसा लग रहा है जैसे कि वो इस बिंदु से आ रही है। इसी प्रकार भाई हम मैं आपको एक सीधा सा उदाहरण देता हूँ कि या तो दो किरणें एक दूसरे के समांतर होंगी या तो फिर उनके बीच में जो दूरी है वो बदल रही होगी। यदि आपके दो रेखाओं के बीच की दूरी कम होती जा रही है तो आगे कहीं जाकर आपको उनका इंटरसेक्शन मिलेगा, वहाँ उनके टकराने का बिंदु मिल जाएगा। और यदि उनके बीच में दूरी बढ़ती जा रही है तो इसका मतलब है कि आपको पीछे जाके जो है उनके जो है टकराने का बिंदु मिलेगा। यहाँ हम देख रहे हैं कि इन दोनों किरणों के बीच की दूरी बढ़ती जा रही है, तो हमको थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा जहाँ से हमको मिलेगा कि वहाँ पर ये दोनों किरणें आपस में टकराई होंगी और यहाँ पर हमको इसका प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। अब आप बताइए कि यहाँ पर जो है हमारा ऑब्जेक्ट कहाँ है? ऑब्जेक्ट मतलब वस्तु कहाँ है? एफ और पी के बीच में है। अच्छा, जो प्रतिबिंब है वो कहाँ बना? वो जो है वो दर्पण के पीछे बना, दर्पण के, के पीछे बना, ठीक है। इसके बाद में अगली बात क्या है, प्रकृति क्या है? तो प्रकृति में ये आभासी प्रतिबिंब है, आभासी प्रतिबिंब है। क्यों है ये आभासी प्रतिबिंब? क्योंकि दर्पण के पीछे ये प्रतिबिंब हो नहीं सकता और यहाँ प्रकाश की किरण यहीं से टकरा के वापस लौट रही है, लेकिन हमें यहाँ से आती हुई प्रतीत हो रही है। तो ये वास्तविक किरणें नहीं हैं, ये सिर्फ वैसी दिखाई दे रही हैं, इसलिए आभासी प्रतिबिंब है। आभासी प्रतिबिंब है। उसके बाद में हमको पूछना है कि ये प्रतिबिंब जो है उसका झुकाव कैसा है। जिस प्रकार नीचे से ऊपर हमको जो है वस्तु दिखाई दे रही है, उसी प्रकार नीचे से ऊपर हमको प्रतिबिंब भी दिखाई दे रहा है। ये प्रतिबिंब खड़ा हुआ है, ठीक है। और अगली बात क्या है कि भाई आकार के बारे में बात कीजिए तो आकार प्रतिबिंब का वो वस्तु से बड़ा है। इस प्रकार से पांच बिंदु हम लोगों ने डिस्कस कर लिए। इन पांचों बिंदुओं को आप लिखेंगे। ये सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट वाला ray-डायग्राम इसलिए है क्योंकि बाकी सारे रे डायग्राम्स लगभग एक जैसे हैं और अगर आपसे कुछ पूछना है तो वो पूछेगा, ठीक है। तो सारे रे-डायग्राम्स का, सारे रेखा चित्रों का आप अभ्यास करें, लेकिन जो है इसका विशेष अभ्यास कर लें। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे क्या देखते हैं हम लोग। अब हम लोग अवतल दर्पण के बारे में तो बात कर चुके हैं, हमें बात करनी है उत्तल दर्पण के बारे में। अब उत्तल दर्पण के बारे में सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम लोगों ने जहाँ पर पॉलिश लगाई है वो वृत्त के अंदर वाला हिस्सा है और वृत्त के अंदर ही हमें वक्रता केंद्र भी मिलता है और वृत्त के अंदर ही हमें फोकस भी मिलता है और यहाँ पर हमें पी बिंदु दिखाई देता है। मुख्य अक्ष तो जो है हर एक स्थिति में हमको मिल ही जाती है, लेकिन अब समस्या ये है कि जिस प्रकार से हम लोगों ने सी के परे, सी पर, एफ और सी के बीच में और एफ पर, उसके बाद में पी और एफ के बीच में, इतनी सारी स्थितियों में जैसे हम लोगों ने वस्तु को रखा था, अब वो संभव नहीं है। तो यहाँ पर दो ही उपाय हैं आपके पास में। पहला उपाय है कि आप वस्तु को अनंत दूरी पर रखें, जैसे कि सूर्य, और उसका जो है प्रतिबिंब कहाँ बनता है। तो आप क्या देखेंगे कि अनंत पर रखी हुई वस्तु जो है मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरण देती है और मुख्य अक्ष के समांतर आपतित किरण परावर्तन के बाद में उत्तल दर्पण के लिए फैल जाती है और सी <coughs> फोकस से आती हुई दिखाई देती है। तो यहाँ पर बिंदु मात्र का आपके पास में प्रतिबिंब बनेगा और वो भी आभासी प्रतिबिंब होगा।
ठीक है। और अगली स्थिति, अगली स्थिति के लिए आप, आप कल्पना करें कि भाई आपकी कार में जो पीछे देखने वाला दर्पण है उसमें क्या आ, मतलब पीछे की कार अपने बराबर दिखाई देती है? आपका उत्तर होगा नहीं। तो पिछले की कार या पीछे जो है जो आपकी सड़क है या आपके पीछे के वाहन हैं वो छोटे दिखाई देते हैं और उसमें लिखा रहता है कि objects are closer than they appear, मतलब जो भी पीछे चीज़ें हैं वो जितनी दूर दिखाई दे रही हैं उतनी दूर है नहीं, वो ज़्यादा पास में है। अब हम देखेंगे कि उत्तल दर्पण के लिए यहाँ पर जो है हम लोगों ने एक, अब भाई दूसरी स्थिति क्या थी, अनंत में नहीं रखेंगे तो सामने रखेंगे, और सामने रखने पर एक किरण जो है वो मुख्य अक्ष के समांतर आएगी और परावर्तन के पश्चात में इस तरीके से लौटेगी कि देखकर लगेगा कि वो कहाँ से आ रही है, फोकस से आ रही है, है ना। तो फोकस से आती हुई हमें किरण नजर आएगी। और इसके बाद में हम दूसरी बात क्या करेंगे, दूसरी बात ये करेंगे कि यदि हम प्रकाश के किरण को इस प्रकार से भेजें कि वो परावर्तन बिंदु पर 90 अंश का कोण बना रही हो, यानी कि सी की दिशा में आपतित किरण हो, तो आप परावर्तन के पश्चात अपनी ही दिशा में लौट जाएगी, मतलब यहीं लौटेगी। और अगर यहाँ लौटेगी तो किरणें जो है कहाँ पर टकराती हुई नजर आ रही हैं, इन इस बिंदु पर, तो यहाँ पर हमको प्रतिबिंब मिला। अब बताइए प्रतिबिंब जो है हम लोगों ने कहाँ, हमारा जो है वस्तु कहाँ रखा, ऑब्जेक्ट को रखा हम लोगों ने दर्पण के आगे, दर्पण के आगे, ठीक है। उसके बाद में हमारा जो है प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे। उसके बाद में अगली बात क्या है कि उसकी प्रकृति कैसी है, तो प्रकृति आभासी है, आभासी है। उसके बाद में अगली बात पूछेंगे आप कि जो है उसका झुकाव कैसा है, भाई झुकाव कैसा है, तो झुकाव सीधा है। और आखिर बात है कि उसका आकार कैसा है या आवर्धन क्षमता कैसी है, तो आकार या आवर्धन है छोटा। हमारा जो भी वस्तु है उससे हमारा प्रतिबिंब का आकार छोटा है, टी नहीं टा कर देते हैं भैया, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने गोलीय दर्पण से जुड़े हुए सभी के सभी रेखा चित्रों को पढ़ा और उसके बारे में सीखा। YouTube पर आप ये अगर वीडियो देख रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि आप लोगों ने अभीप्सा के चैनल को तक पहुंच गए, और इसका मतलब यही है कि आप अभीप्सा का चैनल पहले तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आप हमको और भी उत्साहित कर सकें कि आपको इस प्रकार के वीडियोस फ्री में देखने के लिए भी दिए जाएं। दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप जो है पूरा कोर्स हमारे साथ सीखना चाहें तो अभीप्सा का हमारा एक प्लेटफॉर्म है जिसका लिंक आपको नीचे दिखाई दे रहा है। आप उस लिंक में जाएंगे और वहाँ से हमारा एप्लीकेशन जो कि प्ले स्टोर में अवेलेबल है वहाँ से आप जो है एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे, उससे आपको हमारे सारे वीडियोस मिलेंगे। दूसरी बात यह है कि आपको हमारा स्टडी मटेरियल मिलेगा, रेगुलर टेस्ट के शेड्यूल्स हैं और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको अभीप्सा बहुत अच्छी तरीके से प्रोवाइड कराता है। तो देर किस बात की, आप हमारे लिंक पर जाएं, हमारे एप्लीकेशन पर जाएं और इस चैनल को भी अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को भी शेयर करें। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में और तब तक के लिए धन्यवाद।